हेलो, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब channel MK exam preparation में। मैं हूं मुकेश कुमार और आज हम फ्रेंड्स छत्तीसगढ़ के सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक काकतीय वंश का डिटेल में स्टडी करेंगे और जानेंगे कि इससे एग्जाम में किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं CGPSC और व्यापम में। तो फ्रेंड्स वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अगर चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो बेल आइकन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो काकतीय वंश की बात करते हैं तो बस्तर में सर्वाधिक लंबे समय तक इस वंश ने शासन किया था और इसकी शासन अवधि 1324 से 1961 ईस्वी के बीच में मानी जाती है, जिसे एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है। और शासन क्षेत्र कौन सा था तो बस्तर। और इस वंश के संस्थापक किसको माना जाता है तो राजा अन्नमदेव को माना जाता है, ठीक है, जिसका आगे हम लोग अच्छे से और डिस्कशन करेंगे। और इस वंश के अंतिम शासक प्रवीर चंद्र भंजदेव जी को माना जाता है, जिनके नाम पर छत्तीसगढ़ राज्य अलंकरण पुरस्कार दिया जाता है तीरंदाजी के क्षेत्र में। वही काकतीय वंश ने कौन-कौन से क्षेत्र को राजधानी बनाकर शासन किया था तो मंधोता को अन्नमदेव ने राजधानी बनाया था और शासन किया था। चक्रकोट को पुरुषोत्तम देव ने राजधानी बनाकर शासन किया था। बस्तर को दिक्पाल देव ने राजधानी बनाकर शासन किया था। वहीं जगदलपुर को दलपत देव ने राजधानी बनाकर शासन किया था। ये सारे एग्जाम में आ सकते हैं, इसको याद रखिएगा और साथ में नोट्स बनाते जरूर चलिएगा, ठीक है। यहाँ पे और देख लेते हैं काकतीय वंश के बारे में। तो तेरह सौ उन्नीस सॉरी तेरह सौ नौ ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी के दक्षिण भारत विजय अभियान के दौरान मलिक काफूर को साम्राज्य विस्तार हेतु वारंगल भेजा गया। तभी यहाँ के काकतीय शासक राजा रुद्र प्रताप देव ने बिना युद्ध किए स्वयं की मूर्ति को सोने के जंजीर से बांधकर कोहिनूर हीरे, हीरे के साथ आत्मसमर्पण कर दिया, अर्थात अलाउद्दीन खिलजी के सामने आत्मसमर्पण कर दिया। कालांतर में गयासुद्दीन तुगलक ने 1321 ईस्वी में आक्रमण किया और यहाँ शासित काकतीय वंश के सत्ता को कमजोर कर दिया। तभी अन्नमदेव ने इस क्षेत्र को छोड़कर बस्तर क्षेत्र के शासित छिंदक नागदेव, नागदेव का अंत कर बस्तर क्षेत्र में काकतीय वंश की नींव रखी। तो ये हिस्ट्री को आप लोग याद रखिए, इसकी पृष्ठभूमि को, कि अन्नमदेव ने छत्तीसगढ़ के बस्तर क्षेत्र में अपना साम्राज्य कैसे स्थापित किया। तो इसका यहाँ पे रीज़न दिया गया है, इसको मेंस में भी पूछ सकते हैं 2 नंबर में। आगे देखते हैं तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए, kaktiya vansh में स्वतंत्र शासक, मराठा अधीन शासक, आंग्ल मराठा अधीन शासक और ब्रिटिश अधीन शासक, ये सारे में डिवाइडेड हैं। तो सबसे पहले स्वतंत्र शासक में हम लोग अन्नमदेव, भैरमदेव, पुरुषोत्तम देव करके यहाँ तक पूरे राजा अजमेर सिंह तक पढ़ेंगे। वही मराठाधीन, जो मराठा के अधीन थे तो कौन थे? तो दरिया देव। वही आंग्ल मराठा, मतलब कि जो आंग्ल मराठा शासक थे उनके अधीन कौन कौन शासन किए हैं बस्तर क्षेत्र में? तो महिपाल देव और भूपाल देव। वही ब्रिटिशों के अधीन कौन कौन शासन किए हैं? तो भैरम देव, रुद्र प्रताप देव, प्रफुल्ल कुमारी देवी और प्रवीर चंद्र भंजदेव भंजदेव जी। तो चलिए सबसे पहले अन्नम देव के बारे में, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे स्वतंत्र शासक कौन कौन थे जिन्होंने किसी के अधीन शासन नहीं किया, उन सबका डिटेल में देखते हैं, फिर एक एक करके सबका अच्छे से डिटेल देखते जाएंगे। तो यहाँ देखिए स्वतंत्र शासक में सबसे पहले राजा अन्नम देव जी थे, ठीक है। इनका शासनकाल तीन तेरह सौ चौबीस से तेरह सौ उनहत्तर ईस्वी तक था। यहाँ पे डेट को आप लोग याद नहीं रखेंगे तो भी चलेगा, क्योंकि एग्जाम में नहीं पूछा जाता है उतना ज़्यादा। लेकिन जो इसके संस्थापक, इसे संस्थापक कहा जाता है राजा अन्नम देव जी को, और इसके जो शासनकाल है उसको याद रखिए तेरहवीं शताब्दी में, ठीक है, उसको एग्जाम में पूछा जाता है। तो इसको संस्थापक कहा जाता है kaktiya vansh का। और इसने मंधोता, बस्तर क्षेत्र में मंधोता नामक स्थान है, शहर है, वहाँ उसको राजधानी बनाकर शासन किया था। अन्नम देव ने अपनी कुल देवी की प्रतिमा दंतेवाड़ा जिले में शंखनी डंकनी नदी के संगम स्थल पर दंतेश्वरी मंदिर का निर्माण कराया। यहाँ पे गांव वगैरह को याद करने की ज़रूरत नहीं है, ये सब एग्जाम में नहीं पूछा जाता। बस यहाँ पूछा जाता है कि दंतेश्वरी मंदिर का निर्माण किस शासक ने कराया है या फिर किस वंश के शासक ने कराया है, तो kaktiya vansh के शासक अन्नम देव ने। कौन सी नदी के तट पर? तो डंकनी शंखनी नदी के संगम स्थल पर, इसको याद रखिए, ठीक है। बस्तर के लोगों सॉरी बस्तर के लोकगीतों में इसे चालकी वंश के नाम से भी संबोधित किया गया है। किस वंश को? तो kaktiya vansh को चालकी वंश के नाम से भी संबोधित किया गया है लोकगीतों में बस्तर के, ठीक है। आगे देखते हैं भैरम देव, जिसने 1410 से चौदह सौ अड़सठ ईस्वी तक शासन किया था। इनकी पत्नी मेघई अरिचकेलिन आखेट विद्या में निपुण थी। बस इसको यही आपको याद रखना है। वही जिसकी स्मृति में बस्तर में आज भी मेघी साड़ी प्रसिद्ध है। तो मेघी साड़ी क्यों प्रसिद्ध है? तो भैरम देव की पत्नी की वजह से। बाकी इसमें और कुछ याद करने लायक चीज़ नहीं है। अब बात करते हैं पुरुषोत्तम देव, जो स्वतंत्र शासक थे, जिसने मंधोता से जिसने मंधोता से चक्रकोट को चक्रकोट में, जिसने मंधोता से चक्रकोट में राजधानी को क्या किया, स्थानांतरित किया। इसने चक्रकोट को राजधानी बनाकर शासन किया है, ठीक है। इसकी उपाधि देखते हैं तो रथपति की उपाधि इसने धारण की थी, ठीक है। और इसको किसने दी थी तो पुरी के शासक ने। पुरी के शासक ने सोलह पहियों का रथ भी इन्हें प्रदान किया गया था, जिस वजह से इन्हें रथपति कहा जाता है। यह भी एग्जाम में आने लायक क्वेश्चन है, क्योंकि जो हमारा छत्तीसगढ़ का इतिहास सिलेबस है वो लिमिटेड है, ठीक है। और वहाँ से लिमिटेड क्वेश्चन ही बार बार रिपीट होते हैं जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हैं। तो इन सबको आप याद करते जाइएगा। यहाँ पढ़ना मतलब याद करना होता है, ठीक है। याद रखिए, पढ़ना मतलब याद करना। बस्तर में विश्व प्रसिद्ध रथ यात्रा एवं गोंचा पर्व का प्रारंभ इन्हीं के द्वारा किया गया था। इसे एग्जाम में बहुत बार रिपीट किया जा चुका है कि बस्तर में जो रथ यात्रा और गोंचा पर्व होता है उसे किस शासक ने प्रारंभ किया था, तो पुरुषोत्तम देव ने चौदहवीं सदी में। इस बात को याद रखिए। अब आगे देखते हैं राजा प्रताप देव, जिसने सोलहवीं सदी में शासन किया था। तो इनके समय में गोलकुंडा के मोहम्मद कुली कुतुब शाह की सेना ने बस्तर में आक्रमण किया था। कुतुब शाह की सेना बस्तर की सेना से बुरी तरह पराजित पराजित हो गई थी। तो किसने आक्रमण किया था, तो गोलकुंडा के शासक मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने। बस इसी चीज़ को यहाँ पे याद रखना है आपको। आगे देखते हैं वीर सिंह देव, ठीक है। इसने राज राजपुर के दुर्ग का निर्माण कराया। दुर्ग अर्थात किला होता है। ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है यहाँ पे, लेकिन हमें यहाँ पे सीरीज वाइज पढ़ते जाना है और याद करते जाना है। दिक्पाल देव, इसकी कालावधि है 1680 से 1709 ईस्वी। इसने राजधानी चक्रकोट से बस्तर स्थानांतरित किया। बस यही याद रखना है कि इसने बस्तर को राजधानी बनाकर शासन किया है दिक्पाल देव ने, ठीक है। कब किया तो 1680 में। वही राजा पाल देव, आगे देखते हैं तो 1709 से 1721 ईस्वी, इसने प्रौढ़ प्रताप चक्रवर्ती की उपाधि धारण की थी, जिसे एग्जाम में पूछा जा चुका है। प्रौढ़ प्रताप चक्रवर्ती सीजी व्यापम पटवारी 2017 में इसे पूछा गया था कि प्रौढ़ प्रताप चक्रवर्ती किस किस किसने मतलब किस वंश के शासकों ने उपाधि दिया गया था, तो वहाँ भी दिया गया था ऑप्शन, तो वहाँ पे काकतीय वंश आएगा। और यह जो राजा पालदेव है वो माणिक माणिकेश्वरी देवी देवी के उपासक थे, ठीक है, यही आपको याद रखना है। आगे देखते हैं दलपत देव, 1731 से 1774 ईस्वी, इसने जगदलपुर को राजधानी बनाकर शासन किया दलपत देव ने। इनके शासनकाल में प्रथम भोसला आक्रमण नीलूपंत ने किया जो असफल रहा। परिणामस्वरूप सत्रह सौ सत्तर ईस्वी में राजधानी बस्तर से जगदलपुर इन्होंने स्थानांतरित किया। दलपत देव ने अपने नाम से दलपत सागर तालाब और झील का निर्माण कराया है जगदलपुर में। वर्तमान में छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा झील दलपत सागर झील है, जो कहाँ पे है? दल जगदलपुर में है। ठीक है, याद रखिए इसको। जो दलपत सागर झील कहाँ है? तो जगदलपुर में। बंजारों का बस्तर में व्यापार और नमक सभ्यता का प्रचार। बंजारे वस्तु विनिमय व्यापार के द्वारा नमक के बदले जनजातियों से बहुमूल्य वनोपज प्राप्त करते थे। और याद रखिएगा, सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि जो वनवासियों, जो आदिवासी और वनवासी है, उनका शोषण कब से प्रारंभ हुआ था? तो राजा दलपत देव के कार्यकाल से 1731 से 1774 के बीच में। और उसका रीज़न यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहा हूँ मैं। आगे देखते हैं तो राजा अजमेर सिंह, जो स्वतंत्र शासकों में सबसे अंतिम शासक थे, 1774 से 1777 ईस्वी। इन्हें बस्तर क्षेत्र में क्रांति का मसीहा कहा जाता है। याद रखिए, क्रांति का मसीहा। अजमेर सिंह के नेतृत्व में बस्तर का प्रथम जनजाति विद्रोह हुआ था सत्रह सौ चौहत्तर में। कौन सा विद्रोह? तो हल्बा विद्रोह। याद रखिए, हल्बा विद्रोह। दरियादेव ने ब्रिटिश अधिकारी व मराठों के साथ कूटनीतिक षड्यंत्र कर अजमेर सिंह को पराजित कर दिया था। किनके साथ मिलके? तो ब्रिटिश अधिकारी व मराठों के साथ। और यहीं से जो आंग्ल मराठा अधीन शासक है उनका शासनकाल स्टार्ट होता है। ठीक है, इस विद्रोह के बाद काकतीय वंश शासन मराठों के अधीन आ गया। तो याद रखिए, राजा अजमेर सिंह को यहाँ पे दो चीज़ें आपको याद रखने की ज़रूरत है। कौन कौन से? तो इसे क्रांति का मसीहा कहा जाता था। दूसरा, इनके समय हल्बा विद्रोह हुआ था सत्रह सौ चौहत्तर में। ये सारे विद्रोह है, उसका अलग से हम लोग सीरीज़ चलाएंगे, उसके लिए आप चैनल से अपडेट रहिएगा। और इस लेक्चर का पीडीएफ के लिए आप मुझे टेलीग्राम में जाकर चैनल को ज्वाइन करके डाउनलोड कर सकते हैं। अब देखते हैं जो मराठा के अधीन जो जितने शासक थे उनके बारे में। मराठा के अधीन जितने शासक थे उनके बारे में। तो सबसे पहले दरियादेव, सत्रह सौ सत्तर से अट्ठारह सौ ईस्वी। दरियादेव के षड्यंत्र के फलस्वरूप अजमेर सिंह हल्बा आंदोलन में पराजित हुआ। किसके षड्यंत्र? तो दरियादेव ने यहाँ पे अंग्रेजों की मदद किया था, जिससे ये पराजित हो गए। इन्होंने सत्ता हस्तांतरण हेतु जयपुर नरेश विक्रमदेव व भोसला शासक राजा बिंबाजी के प्रतिनिधि अभिराव के मध्य 6 अप्रैल 1778 ईस्वी को कोटपाल की संधि की। फ्रेंड्स, कोटपाल की संधि को भी बार बार पूछा जाता है एग्जाम में। तो यहाँ पे देखिए 6 अप्रैल 1778 में किनके किनके बीच में हुआ, तो यहाँ पे उस चीज़ को आप देखिए, जयपुर नरेश विक्रमदेव और भोसला शासक राजा बिंबाजी के प्रतिनिधि अभिराव के मध्य। ठीक है, बिंबाजी के प्रतिनिधि अभिराव और विक्रमदेव के मध्य हुआ है। ठीक है, इस संधि के तहत इस संधि के तहत जयपुर नरेश को कोटपाड़, चुकचुड़ा, पोड़ागढ़ और रायगढ़ का क्षेत्र मिला तथा मराठों को उनसठ हजार टकोली प्रतिवर्ष देने के लिए राजी किया गया। ठीक है, दरियादेव के शासनकाल में ही बस्तर क्षेत्र छत्तीसगढ़ का अभिन्न अंग बना। यह भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि देखिए इसको मैंने हाईलाइट करके रखा है। जो बस्तर का क्षेत्र है छत्तीसगढ़ का अभिन्न अंग बना कब? सत्रह सौ सतहत्तर में। सत्रह सौ सतहत्तर में किसके समय? तो दरियादेव। कोटपाड़ की संधि, इसको भी देखते हैं तो छः अप्रैल सत्रह सौ अठहत्तर राज्य का बस्तर क्षेत्र मराठा नियंत्रण में आ गया और यहीं से मराठाधीन शासकों का शासन स्टार्ट हुआ। काकतीय वंश ने इस वंश इस समय मराठों की अधीनता स्वीकार कर ली थी। इनके शासनकाल में सत्रह सौ पंचानवे में मिस्टर ब्लंट का छत्तीसगढ़ आगमन हुआ, जिन्होंने कांकेर कांकेर तक यात्रा किया किंतु बस्तर में प्रवेश नहीं कर सके। कौन आए थे? तो सत्रह सौ पंचानवे में मिस्टर ब्लंट, ठीक है, जो यूरोपीय यात्री थे। दरियादेव के शासनकाल में सत्रह सौ पंचानवे में भोपालपट्टनम संघर्ष भी हुआ, ठीक है, विद्रोह भी हुआ, कारण मिस्टर ब्लंट के आगमन के विरोध में। ये भी यहाँ पे इम्पोर्टेंट है। भोपालपट्टनम की भोपालपट्टनम विद्रोह कब हुआ? तो सत्रह सौ पंचानवे में दरियादेव के समय, और मिस्टर ब्लंट भी इसी समय आए थे। अब देखते हैं आंग्ल मराठा दिन, जो मराठा के अधीन भी हैं और आंग्ल भी हैं, ठीक है। तो महिपाल देव और भूपाल देव दो शासक थे जो आंग्ल मराठाधीन शासक थे। तो 1800 से 1842 में महिपाल देव का शासन था। इसके शासनकाल में सन 1825 में ईस्वी में गेंद सिंह के नेतृत्व में परलकोट का विद्रोह हुआ। कब हुआ? तो 1825 में महिपाल देव के शासनकाल में। महिपाल देव ने मराठों को टकोली नहीं चुकाया था, जिसके कारण मराठा शासक वेंकोजी ने सेनापति रामचंद्र बाग को आक्रमण हेतु भेजा। इस युद्ध में महिपाल पराजित हो गए, ठीक है, और हारने के बाद संधि हुई जिसमें टकोली न देने के कारण सिहावा क्षेत्र सेनापति रामचंद्र बाग को दे दिया गया, ठीक है, मतलब कि मराठा शासक को उसके बदले में। भोपाल देव देखते हैं अट्ठारह सौ बयालीस से अट्ठारह सौ तिरपन ईस्वी मराठा शासकों ने नरबलि प्रथा के आधार पर भूपाल देव पर अभियोग चलाया। भूपाल देव के समय जो नरबलि की प्रथा थी कहाँ पे? तो दंतेश्वरी मंदिर में, वो सबसे कुख्यात थी और इसके लिए उनके ऊपर महाभियोग भी चलाया गया। भूपाल देव के शासनकाल में दो प्रसिद्ध जनजातीय विद्रोह हुए, तारापुर और मेरिया विद्रोह। यह भी इम्पोर्टेंट है, तारापुर और मेरिया विद्रोह, यह भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। और सबसे यहाँ पे इम्पोर्टेंट है नरबलि प्रथा, ठीक है। नरबलि प्रथा किसके शासनकाल में प्रचलित थी? काकतीय वंश में, तो भूपाल देव के शासनकाल में। अब देखते हैं ब्रिटिश कालीन शासक जो जो ब्रिटिशों के अधीन रहकर अपना शासन चलाए हैं बस्तर क्षेत्र में। तो सबसे पहले हैं भैरमदेव। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले देखते हैं भैरमदेव अठारह सौ तिरपन से अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी। इसके शासनकाल में अंग्रेज अधिकारी चार्ल्स इलियट का अठारह सौ छप्पन में बस्तर आगमन हुआ। कब हुआ? तो अठारह सौ छप्पन में अंग्रेज अधिकारी चार्ल्स इलियट, ठीक है। इसके शासनकाल में तीन प्रमुख विद्रोह हुए, लंगागिरी लिंगागिरी अठारह सौ छप्पन, कोई विद्रोह अठारह सौ उनसठ जिसे छत्तीसगढ़ का चिपको आंदोलन कहा जाता है वही, और मुड़िया विद्रोह अठारह सौ छिहत्तर। भैरमदेव के समय में तीनों विद्रोह हुए। इसको हम लोग अलग से वीडियो में अच्छे से डिटेल करेंगे जितने भी विद्रोह हैं। यहाँ पे आपको तीन चीज़ें याद रखने की ज़रूरत है। चार्ल्स इलियट आए थे अठारह सौ छप्पन में, लिंगागिरी विद्रोह, कोई विद्रोह और मुड़िया विद्रोह, ठीक है। और यहीं से आप लोग याद रखिए कि छत्तीसगढ़ का जो चिपको आंदोलन है किस विद्रोह को कहा जाता है, तो लिंगागिरी विद्रोह 1859 में हुआ था, सॉरी कोई विद्रोह जो 1859 में हुआ था, ठीक है। और इसके जो नेतृत्वकर्ता थे वो कौन थे, तो नागुल दोरला। यहीं से आप लोग इसको याद रखिए और नेक्स्ट वीडियो में अच्छे से और रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। बीजापुर क्षेत्र में हुआ था, लेकिन उस समय वो बस्तरपुर का हिस्सा था, ठीक है। ये भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। रानी चोलिस छत्तीसगढ़ की प्रथम विद्रोहिनी, इनका नाम जुगराज कुंवर था। इन्होंने भैरमदेव के खिलाफ विद्रोह कर दिया था भैरमदेव के शासनकाल में रानी चोरिस ने। आगे देखते हैं रुद्र प्रताप देव अठारह सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी। इन्हें सेंट ऑफ जेरूसलम जिसे देख सकते हैं यहाँ पे सीजी व्यापम में पूछा जा चुका है, ठीक है। तो जो पूछा जा चुका है उसको तो आपको याद रखना ही है हर हाल में। जगदलपुर का नगर नियोजन कर इसे चौराहों का नगर बनाया था किसने, तो रुद्र प्रताप देव ने। तो जगदलपुर का नगर नियोजन किसने किया था, तो रुद्र प्रताप देव ने। इसके शासनकाल में गुंडाधुर के नेतृत्व में 1910 में बस्तर का प्रसिद्ध भूमकाल विद्रोह हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखिएगा आप भूमकाल विद्रोह को। और इसके नेतृत्वकर्ता कौन थे, गुंडाधुर। और उसके जो दमनकर्ता अंग्रेज अधिकारी थे कौन थे, तो मिस्टर गेयर व डिबेट। याद रखिए जो भूमकाल विद्रोह के दमनकर्ता कौन थे, तो गेयर व डिबेट। ये भी एग्जाम में पूछ सकते हैं।
बस्तर में घैटी पोनी प्रथा महिलाओं के क्रय विक्रय से संबंधित, वहाँ पे घैटी पोनी जो प्रथा थी, मतलब कि महिलाओं को बेचा जाता था, इसकी शुरुआत किसके समय में हुई? तो रुद्र प्रताप देव के समय में, ठीक है। आगे देखते हैं प्रफुल्ल कुमारी देवी, जो छत्तीसगढ़ की एकमात्र महिला शासिका थी उस काल में, किसमें? छत्तीसगढ़ के इतिहास में। और इंडिया में देखेंगे तो रजिया सुल्तान, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अपेंडिसाइटिस का ऑपरेशन कराने लंदन गई, जहाँ पे उनका मृत्यु हो गया। तो यहाँ पे एकमात्र चीज़ को याद रखना है, जो एकमात्र शासिका थी जो 1921 में पदवी संभाली थी, बस। उसके बाद यहाँ पे कोई इम्पोर्टेंट नहीं है। आखिरी देखते हैं अंग्रेजों के अधीन शासक, तो प्रवीर चंद्र भंजदेव 1936 से 1961। फ्रेंड्स इसके डेट को याद रखना जरूरी है क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। प्रवीण चंद्र भंजदेव जी जो जो इस वंश के अंतिम शासक थे, अंतिम काकतीय शासक। इनके नाम पर छत्तीसगढ़ शासन द्वारा तीरंदाजी के क्षेत्र में पुरस्कार दिया जाता है, जिसको मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में भी बताया था। छत्तीसगढ़ की रियासतों के विलीनीकरण के समय बस्तर रियासत के शासक ने समझौते पर हस्ताक्षर किया था। जो रियासतों के विलीनीकरण है उसमें किस शासक ने हस्ताक्षर किया था? तो प्रवीर चंद्र भंजदेव जी ने। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो यूज़फुल लगा होगा और इसके इम्पोर्टेंट जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस है उसके लिए मैं अलग से वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा। तो फ्रेंड्स अपने फ्रेंड के साथ इस लेक्चर को ज़रूर शेयर कीजिएगा और, और भी मेरे इस सीरीज़ के वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिएगा। Okay, thank you for watching.